इस वक्त हम मौझूद हैं सूरज को इस्तित कलेक्टेट पर और हमारे साथ हैं इस वक्त बावन खताना जो कि भारते किसानी उएंके प्रदेश परोकता हैं साथ महिने से कलेक्टेट पर धरना दिया जा रहा है अपनी मांगों को लेकर लेकिन अभी तक इनकी मांगों को पूरा नहीं किया गया है आज इसको लेकर एक महापरचायद प्लाइगी है तो बात करते हैं उनसे जानते हैं कि उनकी क्या मांगे हैं और क्या अभी तक और तीनों प्रादी करणों पर किसानों का 64.7% मावजा 10% आवासी प्लॉट आज तक भी किसानों को नहीं दिया गया है सासन और फिर सासन ने पांच तान से यह गोशना कर दिया है कि सभी किसानों को दिया जाना चाहिए अब प्रादी करणों की गलत नीथियों के कारण और प्रिसासन के गलत रविये के कारण किसी किसान से यह कहा जाता है कि आपको कूठ जाना पड़ेगा जबकि एक भाई को मिल जाता है और पूसरे को नहीं मिलता इस चीज़ को लेकर करके हम यहां पर बैटे हुए पार दशिता के साथ में हम यहां पर रष्टाचार नहीं होने जाएंगे और सभी किसानों को एक मुस्त चौहट पंच साथ किसात मावजा और दस मिलोट दिलाए जाना चाहिए तीसरा हमारे यहां पर वतंबुद्द नगर में पंचाच राजरस्ता खतम कर दी गई है और यहां के जो काउन को मलीन बस्कियों में तब्दील कर दिया गया है वहां पर प्रादीकान और दौरत कोई उनकी ना सफाई ना कोई सच्थता वहां पर दी जा रही है उसको लेक दीज नहीं कराई गई है तो उस चीज को ले करके हम यहां बैठे हुए हैं पिछले साथ महीने हमने क्रोस करते हुए 21 मई 2018 समया बैठे हैं और आज आठों महीना हमारा यहां पर चल रहा है लेकिन प्रादीकर्ण के गलत रवईये को देखते हुए यहां पर कुछ होने की स आरफार खनर लें लेकिन जो आरफार खनर लेंडिये वार्तिक्सान यूनियन जिन्दाफ ज़्याइब जे जवार्तिक्सान रहेगा जब तक तुकी किसान रहेगा अबीद साली अगलाई है आगे बहुत दड़ाई है बापाट टिके बापाट टिके चादरी राकेश टिके जिन्दावार चादरी दरेश टिके जेक जवार जेक जवार आज तक इस धरने पर किसान यूनियन के पतादकारियों की या इस छेतर के किसानों की बात सुनने के लिए कोई भी अदकारी हमारे बीच में नहीं आ रहा अभी परसों सौमवार को जब कोई नहीं आया काफी बताने के बाब जू देलाई को सुचित किया कि भई हम हमारी बात सुनने के लिए कौन सक्षमतकारी कोई आये लेकिन जब कोई नहीं आया तो यहां से हमारे किसान अज़ी अज़ा बीच में अपने अपने पंचा सुरू कर दी इसी बीच में अडियम साब बाहर निकल कर के आए उन्होंने पीन वादे पीन वादे ऐसे आनन फानन में किये कि जो आपके सामने एक तो उन्होंने अलाब का किया था कि अलाब तुरंथ लगे बहिए देख लो यहां कोई अलाब की लिए कोई लकडी कंडा उपला कई पड़े हो तो देख ले हो कोई आया हो तो बता दे हो दूसरा उन्होंने वादा किया कि पानी 24 घंटा मिलेगा यहां पानी की विवस्ता कतम कर दी तीसरा बिजली का उन्होंने तुरंथ ऐसे समझो जैसे अभी तकाल प्रभाब से इनकी सब बात मानने हैं और सब काम आज ही हो जाएंगे जाएंगे